Hello everyone and welcome to EEE IQ. और गाइज़ ये वीडियो मैं आप लोग के लिए बना रहा हूँ और ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा अगर आप इस बात को समझ पाते हैं तो। देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि बहुत से स्टूडेंट का प्रिपरेशन होते हुए भी वो लोग एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर पाते हैं, यानी कहीं ना कहीं वो लोग गलती कर रहे हैं। जैसे मान लीजिए कि आपका प्रिपरेशन जो है 80% हो चुका है। 80% कहने का मतलब आपका 80% टेक्निकल भी कवर हो गया है और 80% नॉन टेक भी कवर हो गया है। तो इस सिचुएशन में आपके पास मेरिट बन चुका है कि आप किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। बस ये डिपेंड करता है कि आपने जो 80% का प्रिपरेशन किया है किस लेवल का किया है, एई के लिए किया है, जेई के लिए किया है, यूपीएससी के लिए किया है, फिर गेट के लिए किया है, जिसके लिए भी किया होगा उस एग्ज़ाम के लिए 80% प्रिपरेशन में आप उस एग्ज़ाम को हर एक हाल में एक तरह से क्रैक कर सकते हैं। अगर आपका 70% भी हुआ ना प्रिपरेशन तो आप उस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे इतना मेरिट होने के बाद भी लड़का लोग क्यों फेल हो जा रहा है, तो उसके पीछे रीज़न है नेगेटिव मार्किंग का। ठीक है, नेगेटिव मार्किंग आपको कितना नीचे गिरा सकता है ये अभी अगर मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा तो आपको समझ में आएगा। जैसे मान लीजिए कि आप के बी सी गेम खेल रहे हैं और के बी सी में आपके पास एक क्वेश्चन आया है और इस क्वेश्चन का आपको आंसर नहीं पता है, और यहाँ पे मान लीजिए आप मैं आपको दो ही ऑप्शन देता हूँ, चार ऑप्शन में से दो ही ऑप्शन दे रहा हूँ, ठीक है, यानी फिफ्टी फिफ्टी है। तो मुझे ये बताइए, जब इस क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है एक्यूरेट, तो इस गेम को कभी भी आप खेलिएगा, इस क्वेश्चन का जवाब कभी दीजिएगा आप? तो सिंपल सी बात है, आप यहाँ पे इस गेम को क्वाइट कर दीजिए, यानी बंद कर दीजिए, कभी भी इसका आंसर नहीं दीजिएगा। क्यों? क्योंकि आपको नहीं पता है, यानी आपने यहाँ पे रिस्क नहीं लिया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बात आ गई पैसों का, क्योंकि अगर आपने यहाँ पे रिस्क लिया और आंसर गलत हुआ तो आपका जो भी पैसा है वो क्या होगा, कम हो जाएगा। और तो इसी चीज़ को अपने माइंड में भी रखना है एग्ज़ाम देते समय। कोई भी क्वेश्चन अगर आपको एग्ज़ाम में नहीं आता है उसको कभी भी आपको डील नहीं करना है, क्योंकि अगर आपने डील किया, जो भी डील करता है वो एक तरह से नॉर्मल आदमी है, उसको एग्ज़ाम का रूल रेगुलेशन कुछ पता ही नहीं है, वैसा करना ही नहीं चाहिए कभी भी। जैसे मान लीजिए कि 200 नंबर का यानी 200 क्वेश्चन का एग्ज़ाम है और आपने इसमें अटेंड किया 150, तो अगर मैं आपसे पूछूंगा कि आपने कितना बनाया, तो आपने, आप तो कहिए मैंने 150 अटेंड किया। अब मैं पूछूंगा कि आपने गलत कितना किया है, तो सिंपल सी बात है, अगर जिसको नहीं पता हो यही कहेगा कि मान लीजिए 20 मेरा सर इसमें गलत होगा, तो 20 भाई गलत कर रहे हो क्वेश्चन अपने हिसाब से, नहीं जानबूझ करके आपने 20 गलत कर लिया, ठीक है, इस पर जो नेगेटिव जाएगा वो तो अलग होगा। यानी अगर मैं यहाँ पे नेगेटिव को कवर करके ना चलूँ तो यहाँ पे मान लीजिए कितना होगा, 20 गलत हो गया आपके हिसाब से, तो यहाँ पे बचा कितना, 130 नंबर, ठीक है, 200 में से 130 नंबर आया। और मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से आपने जो 130 सही किया है ना, इस 130 में भी कुछ ना कुछ गलत होगा, क्योंकि जो आंसर की देता है ना, आंसर की में कुछ ना कुछ वैसा भी आंसर रहेगा जो आपके हिसाब से क्या होगा, आपने जो चूज़ किया है इसमें आपके हिसाब से 130 सही है, लेकिन आंसर की के हिसाब से इसमें कुछ ना कुछ आपका और गलत निकलेगा, ठीक है। अब मान लीजिए इसमें से मैंने 10 नंबर और एक तरह से हटा लिया, यानी एक तरह से 10 नंबर और गलत हो गया। और ऐसा होता है, ये एक तरह से एग्जाम्पल नहीं है, एक तरह से रियल लाइफ का सिचुएशन मैं बता रहा हूँ।
तो यहाँ पे बचा कितना आपका? 120 नंबर, ठीक है। 120 कैसे आया? सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे अगर मैं नेगेटिव मार्किंग इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ तो, लेकिन अगर मैं नेगेटिव मार्किंग को लेकर के चलूँगा तो आपका जो 120 आ रहा है ना मेरिट, ये और नीचे चला जाएगा। तो सिंपल सी बात है, इतना में आपका रिजल्ट नहीं होगा, ठीक है। तो आपको हमेशा माइंड में रखना है जिसके बारे में आपको नहीं पता है, जो भी क्वेश्चन नहीं आता है या फिर कंफ्यूज हो चुके हैं, ए मारना है फिर बी मारना है, फिर मैंने ऑप्शन दो ही क्यों दिया, क्योंकि एग्जाम में कभी-कभी ऐसा होता है, जैसे मान लीजिए चार ऑप्शन है ए बी सी डी, तो आपको दो ऑप्शन पहले ही छाट लिए कि ये दोनों तो होने वाला नहीं है, बचा ये ए नहीं तो फिर बी होगा। तो इसमें भी आपको रिस्क नहीं लेना है, रिस्क लीजिएगा तो आपका एक तरह से नुकसान करेगा ये, ठीक है। और यहाँ पे मैं किस्मत की बात नहीं कर रहा हूँ, लक को एक तरह से लेकर के चलना एक तरह बेवकूफ़ी होता है लाइफ में। यहाँ पे जो भी हार्डवर्क जो कर रहे हैं उस बेसिस में बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे ए और बी में अगर कंफ्यूज हैं तो इसको भी आपको अटेंड नहीं करना है, ठीक है। तो इस चीज़ को फॉलो करते हैं तो बहुत जल्दी रिजल्ट हो जाएगा, लाइफ में कभी भी आपको पछताना नहीं पड़ेगा। तो इस चीज़ को माइंड में रखिएगा। और यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बताऊँगा, देखिए पैसा सेव करने का जो आइडिया होता है ना, वो हर एक आदमी दे देगा आपको कि पैसा कैसे सेव करना है। जितने भी बैंक खुले हुए हैं ना, ये बैंक क्या करता है, आपके पैसे को सेव करने का आइडिया देता है। फिर जितना भी एफडी है या फिर जितना भी इंश्योरेंस है, जैसे एलआईसी हो गया, ये सब हो गया, क्या करता है ये आपके पैसों को सेव करने का तरीका बताता है। लेकिन कोई भी ऐसा बैंक या फिर कोई भी ऐसा इंश्योरेंस कंपनी या फिर कोई भी ऐसा दुकान नहीं है मार्केट में खुला हुआ जो आपको आइडिया दे दे कि पैसा कैसे कमाया जाता है, ठीक है। तो पैसा कैसे कमाना है ये आपको खुद सोचना होगा। तो यहाँ पे वही चीज़ है, कैसे मेरिट बनाना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। और ये सब जो है, ये जो भी मैंने बताया है, ये मुझे तो बताना नहीं चाहिए क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा वो बात आ जाएगा, क्योंकि मैं तो खुद एक स्टूडेंट हूँ और मैं एक तरीके से यहाँ पे नॉलेज शेयर कर रहा हूँ। तो कोई मेरे साथ मे बी सेटिस्फाई होगा, कोई मेरे साथ नहीं भी होगा, लेकिन मैंने अपने बेसिस पे कहा है क्योंकि अभी जस्ट एसएससी का आंसर की आया था, उसमें बहुत से स्टूडेंट ने, कम से कम 80% स्टूडेंट ने यही गलती किया है। भाई ऐसे गलती करते रहोगे तो फिर कभी भी रिजल्ट नहीं होगा, चाहे आप कितना भी मेहनत क्यों ना कर लो। क्योंकि आपका अभी जस्ट मैंने एग्जांपल दिया ना, 20 नंबर तो अपने हिसाब से गलत हो गया आपका, उसमें से जो भी 130 बचा, 130 में से आपका कुछ ना कुछ और गलत होगा ही होगा, उसमें फिर आप आ जाओगे 100 से नीचे, तो उसका रिजल्ट होगा ही नहीं। तो इस चीज़ को करना बंद कर दीजिए, अपने हाथ को एग्ज़ाम में कंट्रोल करना सीखिए, ये भी एक तरह से कला है, ठीक है। हाथ को रोक लेना ये बहुत ही बड़ा कल, एक अलग ही कला होता है। और एक चीज़, अगर आप ऐसा करते हैं, ठीक है, तो एग्ज़ाम के बाहर जब आप निकलिएगा ना तो आपको कभी भी गिल्टी फील नहीं होगा कि मैंने यार इतना ही क्वेश्चन बनाया। जैसे मान लीजिए आपका सिर्फ और सिर्फ 80 नंबर ही बना पाया आपने, तो भाई आपका मेरिट ही 80% तक है, आपने 80 नंबर लाने तक ही पढ़ाई किया है, मेहनत ही आपका कम है, तो सिंपल सी बात है आपने 80 क्वेश्चन को अटेंड किया यहाँ पे। अगर आप मेहनत ज़्यादा कीजिए तो ऑटोमेटिक आपका जो भी है मेरिट वो आगे भागेगा ही भागेगा, ठीक है। तो इसी में आप सेटिस्फाई रहिए, जितना मेहनत कर रहे हैं उसी में सेटिस्फाई रहिए, कभी भी नेगेटिव मार्किंग नहीं उठाइए जानबूझ करके, नहीं तो फिर कितना भी पढ़ लीजिएगा बहुत कम चांसेस है कि आपका रिजल्ट होगा, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं कैटेगरी की बात करूँ, ओबीसी, जनरल और जो भी हैं, तो उसमें तो जाना ही नहीं है, उसमें भी भाई अपना कंपटीशन होता है, ठीक है। अगर ओबीसी की मैं बात करूँ ना, तो ओबीसी में भी अपना एक कंपटीशन होता है, जनरल में भी अपना एक कंपटीशन है। तो कैटेगरी जो सोच रहे हैं ना कि मैं तो ओबीसी में आता हूँ, फिर एससी में आता हूँ, एसटी में आता हूँ, मेरा तो रिजर्व कोटा है, अरे भाई मेरे, आप सिंगल नहीं है ना एससी एसटी में, आपके जैसे और भी वहाँ पे हज़ारों होंगे एसटी एससी में। तो उस चीज़ को आप छोड़ दीजिए, मेहनत करना स्टार्ट कर लीजिए, वो ज़्यादा बेटर होगा। और जितना आपको बनता है एग्ज़ाम में, जितना आता है उतना ही अटेंड कीजिए क्वेश्चन को, ठीक है। नहीं तो फिर बार बार ऐसा ही होगा, 150 में से आप आ जाइएगा सीधे सीधे 100 के नीचे या फिर 105 पे, तो उसमें मेरिट नहीं बनेगा आपका कभी भी। मे बी आपको ये बात समझ में आया होगा। नेक्स्ट टाइम ये गलती कभी नहीं कीजिएगा। जितना है, जितना मेरिट बना है उतना ही में सेटिस्फैक्शन रखिए। बगल वाले को देख करके अंधाई नहीं मारना है कि इसने 150 मारा है तो मैं 170 मार दूंगा, ये बहुत बड़ी गलती होती है, ठीक है। मे बी आपको ये समझ में आ गया होगा। सो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching this video. See you next time.